साथियों नमशकार, कैसे हैं आप निश्चित रूप से आप अच्छे होंगे और अपने विध्यारतियों के लिए आप अपने कक्षा कक्ष में बहुत अच्छे अच्छे रचनात्मक एवम नवाचार कर रहे होंगे मित्रों आज हम फिर लेकर आए हैं आप सभी के लिए हैंड मेड टी अलम कि किस तरह से आप बच्चे को कक्षा कक्ष की तरफ आकरशित कर सकते हैं आप देखिए यह हम देखाना चाहेंगे बचचे को अपने जो जन्म दिन है ', बर्थड़े है उसे बड़ा लगाव रहता है उसी के लिए हमने TLM त्यार किया है जन्वरी महीने में जो बच्चों के बर्थडे आते हैं उसके लिए हमने सेपेसल TLM त्यार किया है आप देख सकते हैं कि हमारी कक्षा कक्ष में लगवक 30 विद्धारती है उसमें यदि जन्वरी के हम बात करें तो जो हमारी लक्ष्मी है लक्ष्मी का बर्थडे आता है फश्ट जन्वरी को यह हमने लिखा है डेट भी लिखी है आप देख सकते हैं एक जन्वरी को लक्ष्मी का बर्थडे आता है इसके साथ साथ जो दक्ष है उसका 28, 28 जन्वरी को इसके बाद ये हमारा विद्ध्यारती है इसका यहाँ पर पूरवा का चार जन्वरी को बर्थडे आता है यह हमने बड़ा प्यारा सा ग्रीटिंग उनके लिए बनाया है जिसको हम अपने कक्षा कक्ष में लगाने वाले हैं इसी तरह से हमने जो फरवरी है उसके हमने बनाया है यहाँ पर हमारे केवल दो बिद्ध्यारतीयों का बर्थडे आता है इसी तरह से हमने ये मई तो इस तरह हमने ये प्रियास किया है कि सभी बिद्ध्यारतीयों का जो बर्थडे है उसके लिए हमने प्यारा सा ग्रीटिंग बनाया है और इसको हम उतने कक्षा कक्ष में लगाने वाले हैं निश्चित रूपस से साथ ही हो इस तरह के जो प्रियोग है वो बिद्ध्यार्थियों वो हमारे कक्षा कक्षी तरह पाकर्ष्य करते हैं यदि आपको हमारा ये टीलम अच्छा लगा हूँ तो हमारे चैनल को सब्सक्रा करें आशा है आपको लाब मिलेगा धन्यवाद नमस्कार क्में फुल हमारे करी चैनल को लगज़ाओ कर दो हमारे करी तरह कर दो से सब्सक्रादियों यद्द्दों कर दो पाले कर दो हमारे कि बवादियों नमस्कार धन्यवाद भर रहां है